Jiu jitsu एक बहुत इंटेलिजेंस बेस्ड स्पोर्ट है और आई थिंक इंडियंस जनरली बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, हम लोग बहुत स्ट्रेटेजिक होते हैं और यहाँ पर हम लोग का फ़ायदा ये है कि यहाँ से आप अपनी इंटेलिजेंस को भी यूज़ कर सकते हैं और उससे आप फिट भी हो सकते हैं। मैट्रिक्स फाइट नाइट ने कितना आ, कमाल का काम किया है क्योंकि उनसे पहले मैट्रिक्स फाइट नाइट से पहले चार पाँच साल ऐसा पीरियड था जब इंडियन एमएमए बिल्कुल नीचे की तरफ जा रहा था, क्योंकि उससे पहले सुपर फाइट लीग थी जो बंद हो गई, उसके बाद चार पाँच साल कुछ हुआ नहीं। अब एक्चुअली लोग कॉल करते हैं, बोलते हैं कि हमें एमएमए सीखना है या हमें jiu-jitsu सीखना है। ये पहली बार हुआ है इतने दस सालों में कि अब लोगों को एक्चुअली अवेयरनेस हो गई है। और मैं अब लोगों से बात करता हूँ, किसी भी फंक्शन में जाता हूँ, लोग बोलते हैं आप क्या करते हैं, मैं बोलता हूँ मैं एमएमए करता हूँ। आप सबको पता है क्या है।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है जी आप सभी का। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स लाइव ABPLIVE, मैं हूं आपके साथ सचिन वैद। और अब ASIAN GAMES अब हमारे सभी के सामने खड़े हैं, जिसकी शुरुआत होने वाली है सितंबर से। और ख़ास आज हमारे साथ एक एथलीट मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। Siddharth Singh जी मौजूद हैं, जो जित्सु आपने सुना होगा, वो अब रिप्रेजेंट करेंगे देश को वहां पर भी जाकर के। सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है सिद्धार्थ जी आपका।
Thank you so much Sachin ji, आपने मेरे को बुलाया और इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया।
जी सिद्धार्थ जी, पहले भी मेरी आपसे मुलाकात हुई, हमने कई सारी बातचीत की थी, लेकिन ये बहुत खास है क्योंकि अब अब बारी आ चुकी है ASIAN GAMES की, एशियाड की, जो कि शुरू होने वाले हैं CHINA CHINA के अंदर गैंगजो में है।
जी। जी।
कैसी फीलिंग आ रही है आपको, क्योंकि जिउ-जित्सु भी जो है अब हिस्सा बन गया?
बहुत अच्छा लग रहा है और एक्चुअली मैं बचपन से ही स्पोर्ट्स में रहा हूँ, तो ASIAN GAMES में खेलने का हमेशा से एक ड्रीम था, इंडिया को रिप्रेजेंट करने का, तो इस बार चांस मिल रहा है तो बहुत एक्साइटेड हूँ, बहुत नर्वस भी हूँ पर बहुत एक्साइटेड हूँ।
आप वो कहेंगे ना कि फ्लैग बेयरर हैं आप जिउ-जित्सु की अगर हम बात करें, और ये गेम है हमारे देश में बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते, लेकिन धीरे-धीरे जितने भी लोग जानने लगे वो शायद आपने जिस तरीके से इस गेम में परफॉर्मेंस दिया है, चाहे हम अबू धाबी पिछले साल जो गेम्स हुआ था वहाँ आपने सिल्वर जीता था, उसके बाद अभी अगर करंट टाइम्स में हम बात करें, रिसेंटली हमने देखा कि ट्रेनिंग सेशंस भी हुए हैं और आप हमने देखा हल्द्वानी में जो सेशन हुए वहाँ पर भी आपने रिजल्ट आपका टॉप के तौर पर ही आया है।
जी। जी।
और कैसे देखते हैं आप जिउ-जित्सु जिस तरीके से आगे बढ़ रहा है इंडिया के, क्योंकि आपका एक बहुत बड़ा सपना है जो अब कहीं ना कहीं साकार होता हुआ नजर आ रहा है।
जी, हमेशा से मेरा गोल यही था कि इंडिया में jiu-jitsu और एमएमए का स्पोर्ट हम प्रमोट करें और ग्रो करें, और पिछले दस साल से संघर्ष यही रहा है कि स्पोर्ट को कैसे हम लोग ग्रो करें, कैसे ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं।
हम्म।
और अब बिकॉज़ इतने सालों से मैं कंपटीशन खेल रहा हूँ, जीत रहा हूँ इंडिया के बाहर, इंडिया के अंदर। आपने हल्द्वानी की बात की, मैंने टेंथ टाइम नेशनल चैम्पियनशिप जीती वहाँ पर, एशियन ट्रायल्स हुए थे, तो उसको जीत के मैं आया हूँ।
हम्म।
तो अब बिकॉज़ अभी ASIAN GAMES हैं, सब लोग उसको देख रहे हैं, सब लोग jiu-jitsu की तरफ पहली बार इतने कीन नज़रों से देख रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, काफ़ी खुशी हो रही है कि हम लोग के स्पोर्ट को फाइनली थोड़ा सा अटेंशन मिल रहा है, थोड़ा सा लाइमलाइट मिल रहा है।
हम्म। दो हज़ार अठारह में मैं आपको बता दूं जिजित्सु जो है ऐड हुआ गेम्स के अंदर, ASIAN GAMES के अंदर, और अब 2022 के जो गेम्स होने थे ड्यू टू कोविड जो है 2023 में शिफ्ट हुए और जिजित्सु जो है वो गेम्स का हिस्सा है। टोटल 40 गेम्स जो है ASIAN GAMES में होने वाली हैं और जिसमें सिद्धार्थ जी भी पार्ट हैं और बहुत इंपॉर्टेंट रोल इनका रहेगा। सिद्धार्थ जी, आपकी वेट कैटेगरी 69 केजी में आप खेलते हैं और इंडिया में और भी जिजित्सु के प्लेयर जो एथलीट्स हैं 62 केजी में भी जा रहे हैं, कुछ फीमेल्स भी हैं 49 केजी में वो भी जा रही हैं।
जी।
आ, क्योंकि अब ये और ज़्यादा मुश्किल होगा क्योंकि ASIAN GAMES में तमाम बड़े-बड़े नेशंस और आते हैं, वहाँ पे CHINA भी होगा जो कि इस समय टॉप पर चल रहा है ASIAN GAMES में अगर हम मेडल्स की टैली में बात करें।
जी।
इसके अलावा पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, कई सारे देशों के जो है वहाँ पे जिजित्सु प्लेयर्स आने वाले हैं।
जी।
तो कैसे देखते हैं आप इस चैलेंज को, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है?
वही मैं आपको बोला कि इतना प्रेशर और इतना स्ट्रेस कभी ज़िंदगी में पहले फेस नहीं किया है। अब तो घर वाले खुद बोलने लगे कि इस बार तो जीत के आना है।
हम्म।
तो बहुत प्रेशर है, बहुत स्ट्रेस है, बट हम लोग का स्पोर्ट है, हम उसको आ, सालों से कर रहे हैं, तो इतना कोई डरने की बात नहीं है। डेफिनेटली वहाँ जाएंगे और अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे। अम, और जब हम देशों की बात करते हैं तो टॉप देश एशिया में jiu-jitsu के लिए यूएई है।
हम्म।
यूएई में एक्चुअली लोगों को पता नहीं है, बट उनके स्कूलों में कंपलसरी है jiu-jitsu करना, तो बच्चे पाँच पाँच छः छः साल की एज पे स्टार्ट कर देते हैं।
जी। हम्म।
तो उनकी कंपैरिजन में तो ऑब्वियसली हम लोग थोड़े से पीछे हैं इन टर्म्स ऑफ कितने लोग कर रहे हैं ट्रेनिंग और अवेयरनेस। और उसके अलावा कज़ाकिस्तान एक बहुत स्ट्रॉन्ग देश है। कज़ाकिस्तान में भी गवर्नमेंट बहुत प्रमोट करती है स्पोर्ट को, कॉम्बैट स्पोर्ट्स को।
जी।
तो ये और जापान हो गया, और ये एडवांस, काफ़ी एडवांस्ड है एमएमए के लिए। बट आई थिंक ये पहली बार इंडिया को एक चांस मिल रही है कि हम एक लेवल फुटिंग पे जा रहे हैं इन देशों के अगेंस्ट। और इंडिया तो बहुत यंग है, मतलब मैं आपको दस साल पहले जब मैंने क्रॉस ट्रेन शुरू किया था तो किसी को पता नहीं, नाम भी नहीं पता था।
हम्म।
पाँच साल तक लोगों को नाम नहीं पता था कि jiu-jitsu क्या होता है।
हम्म।
तो अब लोगों को पता चल रहा है, बट uh, हमें चांस मिल रही है इतने बड़े देशों के देशों के साथ कम्पीट करने का। तो डेफिनेटली हम लोग की टीम में काफ़ी सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो इंडिया के लिए मेडल ला सकते हैं।
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं सिद्धार्थ जी की अगर हम बात करें तो MMA फाइटर्स भी ये तैयार करते हैं और क्रॉस ट्रेन फाइट क्लब जो है वो भी इनका चलता है, all over India, pan India हो चुका है अब। और लगातार हम MIXED MARTIAL ARTS से जुड़े हुए कई सवाल आपसे करते हैं क्योंकि हमने रिसेंट देखा अंशुल का परफॉर्मेंस बहुत शानदार आया था और उनको भी आपने ही ट्रेन किया, वो भी आपके ही हम देखते हैं सेंटर में ट्रेनिंग करने आते हैं।
जी। जी।
अगर हम जिजित्सु की बात करें करंट टाइम्स में तो आपको कुछ ज़रूर कुछ फ़ोन भी आए होंगे कि अगर कुछ नए जो है यंगस्टर जो हैं इस प्रोफाइल में आना चाहते होंगे, जुड़ना चाहते होंगे, ये भी मैं आपसे जानना चाहता हूँ।
जी।
और एक सवाल मेरा ये भी है आपसे कि हाल ही में जो ट्रायल्स हुए हैं वहाँ पे और भी इंडियन जिजित्सु खिलाड़ी होंगे जो कि अभी रिप्रेजेंट करेंगे, उनका परफॉर्मेंस कैसा है क्योंकि अब सामने ASIAN GAMES है?
हाँ, तो आपका एक सवाल था कि कि लोग कॉल कर रहे हैं तो हाँ वो हो रहा है। अब काफ़ी लोग पहले कॉल करते थे, बोलते थे मेरे को स्ट्रीट फाइटर बनना है, कोई कॉल करता था कि मैंने ये पिक्चर देखी है, नेवर बैक डाउन पिक्चर देखी है, उसको देख के मुझे को ट्रेनिंग करनी है।
हम्म। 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 हम्म।
दो हज़ार सत्रह अठारह में रोंडा राउसी आई थी तो काफ़ी सारे फीमेल्स ने बोला था हमें भी फाइटर बनना है, और फिर कॉनर मैकग्रेगर वाला फेज आया था, उसके बाद लोग बोल रहे थे हमें कॉनर मैकग्रेगर की तरह बनना है।
जी। हम्म।
अब एक्चुअली लोग कॉल करते हैं, बोलते हैं कि हमें एमएमए सीखना है या हमें jiu-jitsu सीखना है। ये पहली बार हुआ है इतने दस सालों में कि अब लोगों को एक्चुअली अवेयरनेस हो गई है।
हम्म।
और मैं अब लोगों से बात करता हूँ, किसी भी फंक्शन में जाता हूँ, लोग बोलते हैं आप क्या करते हैं, मैं बोलता हूँ मैं एमएमए करता हूँ। आप सबको पता है क्या है।
हम्म।
तो वो बहुत बड़ा स्टेप है, क्योंकि मेरे को लग नहीं रहा था कि पच्चीस तीस साल में भी लोगों को पता चलेगा कि एमएमए क्या होता है, jiu-jitsu क्या होता है, बट पता चल रहा है।
हम्म।
और, और हाँ, हम लोग के MMA फाइटर्स इंडिया के कितने, अंशुल कितना अच्छा कर रहा है, और काफ़ी और फाइटर्स भी हैं जो तैयार हम लोग कर रहे हैं यूएफसी के लिए, वन चैम्पियनशिप के लिए, तो डेफिनेटली राइट ट्रैक पे हैं हम लोग।
जी, जी, जी। हम्म, मैं इसी पे जुड़ा एक सवाल आपसे करना चाहता हूँ, क्योंकि अंशुल आपकी निगरानी में ट्रेन करके आप बड़ा नाम बन चुके हैं अब देश के अंदर।
जी।
आ, अंशुल की जीत के बाद क्या आपको लगता है कुछ एक बड़ा ट्रांसफॉर्म हुआ है, खासतौर पर यंगस्टर जो हैं अब मिक्स मार्शल आर्ट्स की अगर हम बात करें थोड़ा और सीरियस हो गए इंडिया के अंदर?
डेफिनेटली, बिकॉज काफ़ी टाइम तक बच्चे थे सोलह सत्रह अठारह साल के, उनको ट्रेनिंग करना था, वो अपने पेरेंट्स के पास जाते थे, बोलते थे हमें स्पोर्ट करना है।
हम्म।
तो पेरेंट्स का नेचुरली सवाल होता था कि स्पोर्ट का फ्यूचर क्या है, कहाँ जाओगे आप, और हम लोग के पास कोई एग्जाम्पल था नहीं, कहाँ जा सकते हो आप, यूएफसी कोई गया नहीं था, जीता नहीं था।
हम्म। हम्म।
अब एटलीस्ट ये है कि बच्चे बोल सकते हैं कि हम अगर ट्रेनिंग करेंगे तो हम अंशुल जुबली यूएफसी में हैं, जीत चुके हैं, आ, उनको फाइट कॉन्ट्रैक्ट मिला, अच्छा पेमेंट मिला, इंटरनेशनल फेम मिली, तो एटलीस्ट अब वो शुरुआत हो गई है जब छोटे छोटे बच्चे भी अब ट्रेनिंग पे आ सकते हैं।
जी। हम्म।
क्योंकि इंडिया के बाहर अगर आपने देखा है तो पाँच साल के, छः साल के बच्चे बचपन से ट्रेनिंग कर रहे हैं, तो वो जब तक अठारह साल के होते हैं उनका बारह तेरह साल का ऑलरेडी एक्सपीरियंस हो चुका है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
हमारे बेचारे बाईस साल पे शुरू कर रहे हैं एज में, तो आई थिंक वो बहुत बड़ा शिफ्ट है।
हम्म।
आई थिंक अंशुल दोबारा इस साल होपफुली फाइट करेगा, जीतेगा, उससे फिर और स्पोर्ट आई थिंक इंडिया में ग्रो करने वाला है।
हम्म। हाँ, क्योंकि आप बहुत सारे ट्रेन करते हैं एथलीट्स को, और कभी आपका मन नहीं हुआ कि मिक्स मार्शल आर्ट में एज अ प्लेयर आप भी उतर जाएं?
<laughs>
हालांकि थोड़ा ये चैलेंजिंग भी होगा क्योंकि आप जिनको ट्रेन करते हैं वो आपके कंपटीटर्स हो जाएंगे, लेकिन कभी ऐसा हम आगे देख सकते हैं या आपके नो प्लान्स हैं मिक्स मार्शल आर्ट्स में?
जी। मैं एक्चुअली बहुत बॉक्सिंग खेल चुका हूँ, कंपटीशन में मुआई थाई खेल चुका हूँ, एमएमए भी एक्चुअली जब मैं आया था वाप, लंदन से वापस तो प्लान था कि एमएमए खेलना है, बट बिकॉज उस टाइम से ही सेवेंटी किलोज जो मेरा वेट था उसमें बहुत सारे फाइटर्स उनके ऑलरेडी थे, तो एज अ कोच मेरी प्रायोरिटी थी कि हम लोग के फाइटर्स को चांस मिले।
हम्म। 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 हम्म।
और अगर आप फाइटर भी हैं, आप कोच भी हैं, तो आपके जिम में जो आपके टीममेट्स हैं वो टीममेट्स होने चाहिए या कंपेटिटर्स होने चाहिए, वो बहुत मुश्किल है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए मैंने एक स्टेप बैक लिया, मैंने कहा मैं अपनी ड्यूटी एज अ कोच रखूँगा, मैं सब कुछ सिखाऊंगा, कुछ छुपाऊंगा नहीं, और इसलिए मैंने फिर कॉम्पिटिशन से विड्रॉ किया।
हम्म।
तो एमएमए में नहीं खेलता हूँ बट jiu-jitsu में खेलता हूँ।
हम्म।
तो एंड वही मेरा जो कंपटीशन स्पिरिट है वो मैं जिसू के थ्रू निकालता हूँ। मन बहुत करता है एमएमए करने का, बट अनफॉर्चुनेटली हम लोग के ऑलरेडी स्टूडेंट्स उस वेट क्लास में, तो मैं चाहता नहीं हूँ कि स्टूडेंट से राइवलरी हो, फाइट हो, तो इसलिए मैं कंपीट नहीं करता हूँ।
हम्म। हम्म। क्योंकि अब एशियाड ASIAN GAMES अब सामने हैं और इसकी शुरुआत होने वाली है और टॉप मोस्ट नेशंस जो हैं इसका हिस्सा बनते हैं। तैयारियों को लेकर के आपसे जानना चाहूँगा, क्योंकि कितनी तैयारियां आपकी हुई हैं, क्योंकि करेंटली हम देख रहे हैं जिउ-जित्सु इतना बड़ा नहीं है इंडिया के अंदर, धीरे-धीरे ग्रो कर रहा है, आप इसे आगे लेकर के आ रहे हैं।
जी।
लेकिन बाकी अगर कंट्रीज़ की अगर हम बात करें तो वहाँ पर एज ए प्रोफेशनल पूरी तरह से ट्रेनिंग दी जाती है और बाकायदा उनको पता होता है कब कितना ट्रेन करना है, क्या डाइट लेनी है।
जी। जी।
आ, इंडिया में अगर करेंटली हम बात करें, क्योंकि अब आ, बड़ा कंपटीशन है सामने, इंडिया के लिहाज से आप कैसे देखते हैं?
um, मैं आपको एग्जांपल देता हूँ।
हम्म।
एक मेरी जो लास्ट एशियन चैम्पियनशिप हुई थी थाईलैंड में हुई थी, और मैं कजाकिस्तान से हारा था पॉइंट्स पे। तो वो जो मेरे ओपोनेंट थे वो पिछले एक साल से यूएस में ट्रेनिंग कर रहे हैं, टूर्नामेंट है कजाकिस्तान के, आए कंपटीशन खेला और फिर वो वापस यूएस में ट्रेनिंग कर रहे हैं रोज़। तो अब यही होता है, नाम के लिए तो वो एशियन है, बट सारा ट्रेनिंग अब्रॉड हो रहा है, गवर्नमेंट फुली स्पॉन्सर करती है उनकी ट्रेनिंग, स्टे, ट्रैवल, तो उससे बहुत हेल्प हो जाता है।
हम्म।
जो आपका स्ट्रेस होता है एक्सपेंसेस का, डाइट का, वो सारा कवर हो जाता है। अब मैं भी जा रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ मैं बाहर जाने का, हम लोग एक दो स्टूडेंट्स हैं कोशिश कर रहे हैं, पर इतना स्ट्रेस है कि खर्चा कैसे कवर करेंगे, अकेडमी यहाँ पर कौन रन करेगा, वो सारे टेंशन इतने होते हैं कि आपके दिमाग में दस चीज़ें चल रही होती हैं। आइडली तो मैं मुझे कल जा चले जाना चाहिए और मैं बस कंपटीशन में वापस आऊँ, बट रियलिटी ये है कि यहाँ पर इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं कि दो तीन हफ्ते से ज़्यादा मैं जा भी नहीं सकता हूँ।
जी।
बट इस बार अच्छी बात ये हुई है कि हम लोग की जो एसोसिएशन है, jiu-jitsu एसोसिएशन ऑफ इंडिया, उन लोगों ने स्टेप्स लिए हैं टीम को हेल्प करने के लिए। इस बार सोलह लोगों की टीम जा रही है, जिसमें एट मेल और एट फीमेल्स जा रहे हैं।
हम्म। विशाल और तरुण भी हैं उनका हिस्सा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जी। हम्म।
तो तरुण यादव जा रहे हैं सिक्सटी टू किलोज़ में, अन्वेषा डेब जा रही हैं माइनस फोर्टी नाइन किलोज़ में, और एक एक फाइटर हैं, दो एक्चुअली और अच्छे फाइटर हैं, एक है उमा रेड्डी जो एटी फोर किलोज़ में जा रहे हैं, और अमरजीत लोहान एटी फोर किलोज़ में।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म। जी। हम्म।
तो ये मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छे फाइटर्स हैं जो इंडिया के लिए मेडल ला सकते हैं। और जैसे मैं कह रहा था कि जो जिउ-जित्सु एसोसिएशन है वो इस बार फॉरेन कोचेज लाने की भी कोशिश कर रही है, तो ट्राई कर रहे हैं कि बाहर से कोई आए जो हम लोग को हेल्प कर सके।
हम्म।
और सेकंड ऑल्टरनेटिव ये भी है कि शायद टीम को भी बाहर भेजा जा सके थोड़े टाइम के लिए।
हम्म।
तो अगर ये दोनों चीज़ें होती हैं तो मेरे ख्याल से डेफिनेटली इंडिया को बहुत हेल्प मिलेगा।
हम्म। अभी आप शायद ट्रेनिंग के लिए भी जा रहे हैं, अभी हमने सुना है, तो उसके लिए आप कैसे देखते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी ट्रेनिंग भी होगी, क्योंकि ASIAN GAMES के लिहाज से, क्योंकि बाकायदा ट्रेनिंग में ज़रूरत होती है समय देने के लिए, तो उसको आप कैसे देखते हैं तमाम जो एथलीट जा रहे हैं साथ?
जी। जी। तो मैं हमेशा लोगों को यही एग्जांपल देता हूँ, मैं क्रिकेट का एग्जांपल देता हूँ क्योंकि लोगों को क्रिकेट समझ में आता है।
हम्म।
तो चाहे आपको सारे शॉट्स आते हो, आप खड़े खड़े कुछ भी मार सकते हो टेनिस बॉल के साथ, पर जब तक आपके आपके अगेंस्ट कोई सौ माइल वाला बॉलिंग नहीं डालेगा तब तक पता नहीं चलेगा कि आपकी टेक्निक उस कॉम्पिटिशन के साथ कैसे करती है।
हम्म। हम्म।
तो टेक्निक हमको सब आता है, बट वही हाई लेवल कंपेटिटर्स के अगेंस्ट आपकी टेक्निक कैसे स्टैंड करती है, आपका रिएक्शन स्पीड कैसा होता है, आप कॉम्बिनेशंस को कैसे कंबाइन करते हैं, चेंज करते हैं, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म।
तो इसलिए बाहर जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अंशुल की बात हुई, अंशुल को भी हम बाहर इसलिए भेजते हैं कि उसको भी टॉप लेवल कंपटीशन के साथ अपना स्पीड वो बना सके।
हम्म।
हम लोग के लिए भी सेम चीज़ है, हम लोग ट्राई कर रहे हैं बाहर जाने का, जिससे हम लोग को भी इंटरनेशनल लेवल के ओपोनेंट्स मिले, उससे हम लोग का रिएक्शन स्पीड बेटर रहेगा।
हाँ, सिद्धार्थ जी, इंडिया में इकलौते आप हैं जो ब्राउन बेल्ट होल्डर हैं इस समय। आ, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि थोड़ा सा पीछे जाना चाहूँगा, स्टार्टिंग डेज ऑफ करियर, आप तो एज अ प्रॉपर जॉब करते थे, हमारी तरह आप प्रॉपर नॉर्मल जॉब कर रहे थे एक समय पे, और लाइक करीबन पाँच साल आपने जॉब करी है।
जी। जी। जी जी जी। जी।
तो वहाँ पर कैसे आपका ख्याल आया कि भाई मिक्स मार्शल आर्ट jiu jitsu की तरफ मुझे मुड़ना है, और क्या उस दौरान आप ट्रेनिंग करते थे? और एक किस्सा भी और है, वो भी आपसे जानना चाहूँगा कि एक महिला जो फाइटर थी वहाँ पर आपके कोच ने शायद आपको कहा था कि आप जाइए एक बारी हाथ आजमा के देखिए, तो वहाँ पर शायद आप शायद दस बारह सेकंड का भी जो है वो अंतर नहीं वहाँ पर आप डिफेंड कर पाए थे।
जी। जी।
तो उसके बारे में थोड़ा बताइए कि किस तरीके से रुझान इस गेम की तरफ आया।
जी। डेफिनेटली। um, तो मैं uh, हाँ, मैंने एक्चुअली मैंने बॉक्सिंग शुरू की थी बारह साल की एज पे।
हम्म।
uh, मैं बोर्डिंग स्कूल में भेजा गया था, uh, डून स्कूल में, देहरादून में, और वहाँ पर बॉक्सिंग एक स्पोर्ट था और एक ऐसा स्पोर्ट था जिसको किसी को खेलना नहीं था, किसी को बारह साल की एज पे बॉक्सिंग नहीं करनी होती है।
हम्म। जी।
uh, तो मुझे भी बहुत डर लगता था कि कोई कोई नाक तोड़ देगा, क्या कर देगा, और टूट गई नाक eventually, but long story. But हाँ, मैं बॉक्सिंग कर रहा था। उसके बाद जब मैं यूके गया तो मेरा फुल टाइम जॉब था, मैं नाइन टू फाइव जॉब कर रहा था, अच्छी कंपनी थी।
हम्म।
एक्चुअली अगर मेरे को आप पूछो बीस साल की एज पे तो मेरी ड्रीम कंपनी थी।
हम्म। तो आपने कन्विंस कैसे किया अपने पेरेंट्स को भी?
आ,
आप बोला होगा उन्होंने कि भाई आप एक अच्छी जॉब क्यों छोड़ के इस गेम में आ रहे हैं?
बहुत मुश्किल था, बहुत बहुत मुश्किल था, बहुत मुश्किल था, बिकॉज बहुत अच्छी ब्रांड्स थी, बहुत अच्छा रोल था, बहुत अच्छा वर्क कल्चर था। पाँच बजे वो आपको बोलते थे निकल जाओ ऑफिस से, बैठना नहीं है यहाँ पर।
हम्म।
और यूके का लाइफस्टाइल ऐसा होता है, यूके में वो वर्क लाइफ बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट था। तो पाँच बजे और सब सब लोगों का कुछ ना कुछ हॉबी होता था, कोई रनिंग करता था, कोई वेट ट्रेनिंग करता था, कोई टेनिस खेलता था।
हम्म।
मेरा था एमएमए।
ओके।
तो मैं पाँच बजे ऑफिस ख़त्म, साढ़े छः बजे मैं जिम में होता था और ट्रेनिंग करता था। आ, तो वो मेरी लाइफ थी पाँच साल। बट टूवर्ड्स द एंड वो पाँच साल होते होते मन में इतना वो डाउट आने लगा कि इंडिया में कोई एमएमए क्यों नहीं कर रहा है, क्यों ग्रो नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
मैं चाहता, मैं हमेशा ओनली इंडियन होता था अपने अकेडमी में, और डिफरेंट देशों से, ईरान से, इराक से, अमेरिका से लोग ट्रेनिंग के लिए आते थे, कोई इंडियन नहीं दिखता था।
हम्म।
तो मेरा हमेशा ये पॉइंट था कि इंडिया में क्यों नहीं कोई ग्रो कर रहा है। और वो तीन चार साल मैंने वेट किया, उसके बाद मैंने सोचा कि अब कोई नहीं करने वाला है, और अगर कोई नहीं करेगा तो मैं क्यों नहीं करता हूँ, मैं शुरू करता हूँ।
हम्म।
तो last one year actually UK में बहुत मुश्किल था, क्योंकि रोज़ मैं सुबह उठता था, मेरे दिमाग में ये चलता था कि करना है, अब इंडिया में शुरू करना है, कोई नहीं करेगा, हमें करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं वापस आके मैंने मैंने शुरू किया। और जो आप कहानी की बात कर रहे हैं कि मेरे एमएमए क्लब में पहली बार जब jiu jitsu क्लास हुआ था तो मैं मैं क्लास के लिए आया था, पर मुझे पता नहीं था jiu jitsu होता क्या है।
जी। हम्म। हम्म।
मैं क्लास में एंटर किया और लोग ज़मीन पे ऐसे ऐसे एक दूसरे के ऊपर लेटे हुए हैं, ऐसे ऐसे कर रहे हैं। मैंने कहा क्या, दो लोग सांपों की तरह। मैंने कहा ये तो मुझे नहीं करना है, मैं बॉक्सिंग किक बॉक्सिंग करता हूँ, मुझे उसमें ही पसंद है।
हम्म।
तो मैं बैठ गया, मैंने कहा मैं देखूँगा बस। मेरे कोच थे, उनने कहा कि सिद्धार्थ आप क्यों नहीं कर रहे? मैं कहा मेरे को अच्छा नहीं लग रहा, मैं देखना चाहता हूँ बस।
हम्म।
तो उनने कहा कि ठीक है बैठ जाओ। पर हम लोग के क्लास में एक लड़की थी छोटी सी, ईरान की, 40 किलो की होंगी वो, उनका कोई पार्टनर नहीं था, हमेशा आप ये ट्रेनिंग पार्टनर के साथ करते हैं, तो कोई पार्टनर नहीं था।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि सिद्धार्थ आप पे मत करो सेमिनार के लिए, उनका पार्टनर नहीं है, आप जाके उनके साथ उनको बस हेल्प हेल्प कर दो। मैं कहा ठीक है हेल्प कर देता हूँ। तो मैं गया और मैं 70 किलो का था, वो 40 किलो की थी, और टेक्निक टेक्निक की अच्छा था।
हम्म।
और मैं उस उस टाइम तक 12 साल से मैं कर रहा था बॉक्सिंग या मुआई थाई। तो अब स्पारिंग का टाइम हुआ, स्पारिंग मतलब फुल कॉन्टैक्ट, पूरा आप पूरा दम लगा सकते हैं।
हम्म।
तो मैंने उसको बोला कि चलो अब स्पारिंग हो रही है, मैं तो आपसे बड़ा हूँ साइज़ में, तो मैं आराम आराम से करूँगा, धीरे धीरे देख के। उन्होंने कहा नहीं नहीं लगा दो दम।
हम्म।
मैंने कहा नहीं नहीं मैं लाइट करूँगा। तो शुरू हुआ, मैं थोड़ा सा घुसा अंदर और पता नहीं क्या हो गया, उसने मेरी गर्दन पकड़ ली, मैंने निकलने की कोशिश करी और मुझे याद ही नहीं फिर क्या हुआ। मैं उठा तो मैं ऊपर देख रहा था, तारे दिख रहे थे ऊपर, मैं आँखें खुली, मैंने कहा ये क्या हुआ?
हम्म।
तो उन्होंने बोला तो आप अंदर आ गए, मैंने आपकी गर्दन पकड़ ली और एक चोक होता है गिल्टीन चोक, गिल्टीन चोक लगा दिया।
हम्म।
आप चोक हो रहे थे, आपने टैप नहीं किया, जब आप टैप करते मैं छोड़ देती, आपने टैप ही नहीं किया, तो मैं पकड़ी रही, फिर आप सो गए।
हम्म।
मैंने कहा ये क्या हुआ यार, ये तो अजीब सी चीज़ हुई गई। तो अब, अब थोड़ा सा हर्ट भी हुआ यार कि इतनी छोटी सी लड़की आ, मेरे को अनकॉन्शियस कर दिया उसने।
हम्म।
तो मैं कहा दोबारा करते हैं, उसने कहा हाँ ठीक है। अब मैंने कहा मैं थोड़ा सा हार्ड जाऊँगा, उसने कहा हाँ। और मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैंने 120 प्रतिशत सब कुछ डाल दिया उसमें, पूरा अंदर घुस गया मैं।
हम्म।
और जितनी तेज़ में घुसा उतनी तेज़ उसने जो भी किया, और मैं उठा और फिर से तारे दिख रहे हैं। <laughs> अरे हो क्या रहा है? उसको पूछा मैंने क्या किया आपने?
हम्म।
आप अंदर आए, मैंने आपका रिस्ट पकड़ा, ट्राइसेप पकड़ी, आपको टर्न किया, आपकी बैक ले ली और एक चोक लगा दिया जिसको बोलते हैं रेयर नेकेड चोक। आपने फिर से टैप नहीं किया, फिर से सो गए। तो मैं कहा ये तो बहुत सही चीज़ है यार, मतलब मैं 70 किलो का और मैं भी कोई सड़क से उठ के नहीं आया हूँ, मैं ट्रेनिंग कर रहा हूँ, मैं बॉक्सिंग मुआई थाई किक बॉक्सिंग कर रहा हूँ इतने सालों से, आपने मेरे को कर दिया।
हम्म। जी। हम्म।
तब मैंने रियलाइज़ किया कि ये तो बहुत अच्छी मार्शल आर्ट है, ये तो मतलब अगर कोई मुझसे 30 किलो कम मेरे को ये कर सकता है तो मैं भी 30 किलो ऊपर आदमी को कर सकता हूँ, ये 100 किलो आदमी को मैं आराम से कर सकता हूँ।
हम्म।
तो वो मेरा काफ़ी बड़ा आई ओपनर था कि ये jiu jitsu चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। और मैंने ये भी सोचा कि इंडिया में बिकॉज़ इतनी विमेन होती हैं, उन पर कितने पोटेंशियली अटैक्स होते हैं, इतना सेल्फ डिफेंस सिचुएशंस में आता है।
जी।
तो मैं सोचा अगर ये सीख लूँ और ये जाके इंडिया में सिखा दूँ इंडियन वुमेन को, तो कितनी वो डेंजरस हो जाएंगे, कोई अटैक ही नहीं करेगा, डर डर के अटैक अटैक करेगा करेगा तो।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो मेरे मोटिव्स थे कि सीखना है और इंडिया में आके सिखाना है।
जी। आ, आपके ट्रेनिंग क्लब के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, जो कि अभी रन चल रहा है, आप दिल्ली में चला रहे हैं और दोनों जगह आप टाइम दे रहे हैं, आपका शेड्यूल काफ़ी ज़्यादा, वो भी जानना चाहूँगा मैं किस तरह से आप मैनेज कर पाते हैं, क्योंकि आप jiu jitsu की भी तैयारी कर रहे हैं, प्लस आप मिक्स मार्शल आर्ट्स जो हैं उनको भी ट्रेन करते हैं आप।
जी। हम्म। जी। जी। जी।
आ, पिछले कुछ समय में अगर हमने लास्ट टाइम मेरी आपसे बात आई थी तो अंशुल भी थे साथ में, उनसे भी बात चल रही थी और आपका टारगेट था कि भाई हर पाँच साल या दस साल में एक जो है मैं अपनी तरफ से यूएफसी के अंदर खिलाड़ी जो है तैयार करके ज़रूर बेचूंगा और उनमें से एक अंशुल जुबली आ चुके हैं।
जी। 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 जी।
आने वाले समय में आप कैसे देखते हैं कि मिक्स मार्शल आर्ट्स का क्या भविष्य नज़र आता है और क्या इंडियंस और ज़्यादा यहाँ पर हमें यूएफसी में खेलते नजर आएंगे?
आई थिंक अगले पाँच साल में आप लगभग दस से पंद्रह इंडियन फाइटर्स को यूएफसी में देखेंगे। अ, एक आध फाइटर जो मेरी नज़र में एक है पुण्यजीत लिखारू, जो असम से हैं, बहुत टैलेंटेड फाइटर हैं।
हम्म।
उनको फाइट्स मिली नहीं है, which is bad luck, but मैं बहुत श्योर हूँ कि उनको अगले एक साल या डेढ़ साल में यूएफसी साइन अप कर लेगा। और उसके अलावा बहुत बहुत ब्राइट फ्यूचर है। मतलब मेरा स्केड्यूल तो आप मत ही पूछिए, क्योंकि अ, सुबह से शाम तक जस्ट या तो मैं ट्रेनिंग करवा रहा हूँ या खुद की ट्रेनिंग कर रहा हूँ या किसी की ट्रेनिंग के बारे में सोच रहा हूँ।
जी। हम्म। हम्म।
दिल्ली नोएडा में मैं भागता रहता हूँ।
बीच में थोड़ा फैमिली टाइम आपके लिए बच पाता है या वो बिल्कुल नहीं रहता है?
बहुत मुश्किल है।
हम्म।
पर्सनल लाइफ तो आप चांस ही नहीं है, चांस ही नहीं है।
हम्म।
मेन फोकस होता है बिकॉज मेरा खुद का ट्रेनिंग आठ घंटे का अभी हो रहा है एशियन के ASIAN GAMES के लिए।
जी।
सुबह दो घंटा वेट ट्रेनिंग होता है, फिर ड्रिलिंग होता है दोपहर में, और शाम को चार घंटा हम लोग पूरी टीम के साथ ट्रेनिंग करते हैं।
हम्म।
तो लगभग आठ आठ घंटे वो हो गए। उसके अलावा एमएमए टीम को ट्रेनिंग करवाना होता है, प्लान बनाना होता है सारी, बिकॉज मैं भी हर जगह नहीं हो सकता हूँ।
हम्म।
तो jiu jitsu कोच को क्या सिखाना है, किक बॉक्सिंग कोच को क्या सिखाना है, बॉक्सिंग कोच को क्या सिखाना है, वो सब भी पूरा ड्रा आउट करना पड़ता है। तो बहुत बहुत स्ट्रेसफुल है, बट uh, बहुत मज़ा आता है करने में।
तो एज अ आपने स्टार्टिंग में एज अ बॉक्सिंग जैसे आपने कहा शुरुआत की थी, उसके बाद फिर jiu jitsu, माउथ और ये भी आए, इसके अलावा MIXED MARTIAL ARTS में भी आपका बहुत बड़ा योगदान रहा है।
जी।
तो करंट टाइम्स में अगर आप थोड़ा दर्शकों को बता पाएँ jiu jitsu के बारे में और MIXED MARTIAL ARTS से कितना डिफरेंट है ये, थोड़ा सा क्लैरिटी और आ जाएगी।
हम्म। जी, अम, तो MIXED MARTIAL ARTS के चार मेन पहलू होते हैं।
हम्म।
बॉक्सिंग जिसमें आप पंचेस थ्रो करते हैं, मुआई थाई जो थाईलैंड का नेशनल स्पोर्ट है जिसमें आप पंचेस, किक्स, एल्बोज, नीज सब चलाते हैं।
जी। हम्म।
फिर हो गया रेसलिंग, जो कुश्ती होती है हमारी कि किसको कैसे पकड़ना है और नीचे गिराना है। और फाइनल एलिमेंट होता है jiu jitsu, जो ग्राउंड पे फाइटिंग, कैसे आप किसी को टेक्निक को यूज़ करके किसी को चोक कर सकते हैं अनकॉन्शियस, उसका हाथ तोड़ सकते हैं, शोल्डर डिसलोकेट कर सकते हैं, वो सब होता है jiu jitsu.
हम्म। हम्म।
तो jiu jitsu एमएमए का चार में से एक पहलू पे फोकस होता है। jiu jitsu का बेनिफिट ये है कि आपको कोई पंच नहीं करता है फेस पे, तो सबसे बड़ा एडवांटेज ये है। तो काफ़ी लोग आ, ऐसा होते हैं यूएस में, कनाडा में, ब्राज़ील में, फैमिली फैमिलीज कर रही हैं, फादर कर रहा है ट्रेनिंग, ग्रैंडफादर कर रहा है, मदर कर रही हैं, डॉटर्स कर रही हैं, सब पूरा फैमिली ट्रेन कर सकता है बिकॉज इसमें कोई पंचिंग किकिंग नहीं है।
हम्म।
आप बस टेक्निक यूज़ कर रहे हैं, अपने ब्रेन को यूज़ कर रहे हैं, आपको पूरा फुल बॉडी वर्कआउट मिल रहा है और it's like playing a game. आप you know chess खेलते हैं हम लोग एक दूसरे के साथ, तो इट्स बेसिकली ह्यूमन चेस। अब ह्यूमन चेस खेल रहे हैं तो बहुत मज़ा आता है। uh, मेरे को कुछ टेक्निक्स आती हैं, आपको कोई टेक्निक्स आती हैं, मैं आप अपनी टेक्निक आप पे ट्राई करूँगा, आप मेरे पे ट्राई करेंगे, फिर देखेंगे क्या काम करता है क्या काम नहीं करता है। तो बहुत मज़ा आता है। एमएमए में बहुत मज़ा आता है, बट एमएमए में आपको पंच लगेगा, आँख काली हो जाएगी, सूज जाएगा, तो वो सब होता है फ़र्क। बट uh, मेरे ख्याल से एमएमए के अलावा कोई ऐसा स्पोर्ट नहीं है जो इतना एक्साइटिंग हो, इतना एक्सप्लोजिव हो, और no doubt next ten years में क्रिकेट के बाद इंडिया में एमएमए नंबर टू स्पोर्ट होगा।
जी हाँ, क्रिकेट भी आपको बता दें ASIAN GAMES का भी हिस्सा है, मेंस और वुमेन्स टीम जो है खेलती हुई नजर आएगी। लास्ट टाइम आप हमने देखा था कि आ, आ, अंशुल भी थे आपके साथ और आप एज अ कोच की भूमिका में थे, लेकिन अब एज अ प्रॉपर आप रिप्रेजेंट करने वाले हैं इंडिया को, तो क्या अलग से प्रेशर, क्योंकि एक कोच का भी प्रेशर अलग से होता है और बतौर अब आप रिप्रेजेंट करेंगे jiu jitsu को इंडिया के लिए, उसका प्रेशर अलग होता है, तो कितना प्रेशर महसूस कर रहे हैं?
जी। जी। बहुत जी जी। डिफरेंट प्रेशर होता है बिकॉज जब अंशुल फाइट करता है तो जनरली मेरे को ज़्यादा नर्वसनेस होती है बिकॉज बिकॉज आप कंट्रोल नहीं कर सकते, आप आउटकम को आपने बता दिया, उसको समझा दिया है, सारा स्ट्रैटेजी फिगर आउट कर लिया है, बट अब अंदर क्या होगा आपके कंट्रोल के बाहर है।
हम्म।
यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है बिकॉज अब मैं खुद की कंट्रोल ट्रेनिंग को कंट्रोल कर सकता हूँ, खुद के फाइट्स को कंट्रोल कर सकता हूँ, तो थोड़ा लेस प्रेशर होता है, इंटरनली लेस प्रेशर होता है, एक्सटर्नली बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है बिकॉज एक्सटर्नली जो अंशुल का फाइट है उस पर बहुत प्रेशर है। मैं अब ASIAN GAMES में फाइट कर रहा हूँ, इंटरनली मेरे को कोई प्रेशर नहीं है, पर बाहर से बहुत प्रेशर है। फैमिली बोल रही है कुछ करना है, जीतना है, इतने साल दे दिए स्पोर्ट में, अब चांस है रियली स्पोर्ट को ग्रो करने का, तो एक्सटर्नल प्रेशर ज़्यादा, इंटरनली मैं ज़्यादा प्रेशर नहीं लेता हूँ, अपने फाइट्स के बारे में ज़्यादा प्रेशर नहीं देता हूँ।
तो सिद्धार्थ, जैसे क्रॉस ट्रेन जो क्लब आपका चलता है वहाँ पर बिल्कुल MIXED MARTIAL ARTS तो आप सिखाते हैं कि jiu jitsu की भी ट्रेनिंग आप वहाँ पर देते हैं? कुछ एथलीट जो अगर आने वाले टाइम पे और भी जुड़ना चाहें तो क्या और हम देखेंगे ऐसे इंस्टीट्यूट्स या क्लब्स देश में खुलते हुए नजर आए ताकि जो यंगस्टर्स हैं उनको भी सीखने का मौका मिले और आगे आने का मौका मिले?
जी। जी, एमएमए और jiu jitsu जनरली दोनों दोनों चीज़ें एक अकेडमी में सिखाई जा सकती हैं।
हम्म।
और अगर मैं यूएस का एग्जांपल दूँ, अमेरिका का, बिकॉज अमेरिका हमसे 20 साल आगे है इस स्पोर्ट में, अम, वहाँ पर पहले एमएमए का एक्सप्लोजन हुआ, हर जगह एमएमए जिम्स खुलने लगे, खुलने लगे, खुलने लगे, और उसके बाद सेकेंड टियर में jiu jitsu स्कूल्स खुलने लगे, बिकॉज पहले पहले सब लोग जो यंगस्टर्स होते हैं वो एमएमए की तरफ जाते हैं, पर 10 साल बाद वही एमएमए फाइटर्स जब रिटायर होते हैं, उनको अभी भी ट्रेनिंग करनी है, वो jiu jitsu कर सकते हैं बिकॉज उसमें हमको चोट नहीं लग रही है, उनके बच्चे हो जाते हैं, उनकी ट्रेनिंग वो सब jiu jitsu में हो सक-, हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
तो अभी हम लोग उस पॉइंट में हैं कि एमएमए क्लब्स बहुत खुल रहे हैं हर जगह। अब नेक्स्ट फेज आएगा जब jiu jitsu के क्लब्स भी खुलने लगेंगे। तो ग्रोथ दोनों स्पोर्ट में बहुत ज़्यादा होने वाली है।
सिद्धार्थ, एक चीज़ और है, अगर ओलंपिक्स की हम बात करते हैं, ASIAN GAMES की बात करते हैं, तो टॉप कंटेंडर्स जो आते हैं, CHINA निकल कर आता है, उसमें जापान का नाम रहता है, यूएसए का रहता है, आ, इंडिया भी है टॉप फाइव के अंदर।
जी। जी।
मैं आपको बता दूं ASIAN GAMES की अगर मैं बात करूं ASIAN GAMES में, और सबसे पहला ASIAN GAMES भी दिल्ली के अंदर ही हुआ था 1951 के अंदर, और अब होने जा रहा है ये उन्नीसवां ASIAN GAMES.
नाइनटीन है।
तो कहाँ आपको लगता है कि इंडिया लैक कर जाता है अगर मेडल्स के मामले में, और कहाँ आपको लगता है कि इम्प्रूवमेंट यहाँ अगर इधर वक्त दिया जाए तो और बेहतर हो सकता है?
I think matter of time है, I think matter of time है। आई थिंक हम लोग का फोकस अब बाकी स्पोर्ट्स पे ज़्यादा बढ़ रहा है। अगर मैं पाँच साल दस साल की बात करूँ, बहुत सारे नए स्पोर्ट्स पे काफ़ी सारा फोकस आ रहा है और आई थिंक वो मेडल्स पे भी रिफ्लेक्ट कर रहा है। धीरे धीरे हम हम लोग के मेडल्स बढ़ रहे हैं, हम लोग की परफॉर्मेंस बेटर हो रही है और ज़रूरी नहीं है कि आपका पहले साल में ही आ, किसी नए स्पोर्ट में सारे मेडल्स आ जाएंगे।
हम्म।
आप लोगों की परफॉर्मेंस देखिए, वो जा रहे हैं, कंपेरेटिव हो रहे हैं, क्योंकि आप काफ़ी टाइम ऐसे देशों से भी कम्पीट कर रहे हैं जो उस स्पोर्ट में माहिर हैं, उन्हीं का स्पोर्ट है काफ़ी काफ़ी बार तो।
जी।
आ, तो आई थिंक जिस तरीके से गवर्नमेंट सपोर्ट कर रही है अभी, हम लोग के फेडरेशन सपोर्ट कर रहे हैं, कोई डाउट नहीं है कि इंडिया डेफिनेटली आई थिंक एक दिन आएगा जब फर्स्ट भी आ सकते हैं, ऐसा इम्पॉसिबल नहीं है। लास्ट हम लोग का जो एशियन चैम्पियनशिप था उसमें CHINA के फाइटर थे एक, आ, उनको हम लोग के तरुण यादव ने डिफीट किया था 62 किलोज में।
हम्म। जी।
तो ऐसा नहीं हम लोग नहीं कर सकते, कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा टाइम के साथ जब हम कम्पीट करेंगे साथ ज़्यादा से ज़्यादा, जब बाहर ट्रेनिंग करेंगे, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस की बात है बस। उसके अलावा हम लोग के एथलीट्स में और फॉरेन एथलीट्स में कोई फ़र्क नहीं है।
तो इस बार क्योंकि फर्स्ट टाइम है jiu jitsu जो इंडिया जो है वहाँ पर गेम का, गेम्स का हिस्सा है, आप भी हैं, विशाल है, तरुण है, तमाम लोग हैं, पूरा प्रयास करेंगे, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि फर्स्ट टाइम ही है, आ, थोड़ा सा प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा, लेकिन क्या मेडल्स की उम्मीद आ, कर सकते हैं आप?
जी। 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 और जैसे जैसे मैंने बोला कि एथलीट जो मेरे फोकस में हैं वो हैं तरुण यादव, अन्वेषा डेब, उमा रेड्डी और अमरजीत लोहान। ये ये चार ऐसे फाइटर्स हैं जिसमें मुझे को लगता है कि इंडिया को मेडल ला सकते हैं। इन पे बहुत मेरा मेरा बहुत कॉन्फिडेंस है कि ये कुछ ना कुछ करेंगे।
हम्म, हम्म। और क्योंकि jiu jitsu अब ASIAN GAMES में भी आ गया और आप सब जा रहे हैं, परफॉर्म करेंगे, बेहतर होगा और आने वाले समय में और भी लोग जानेंगे इस गेम को, क्योंकि इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो ज़रूर क्रिकेट लविंग नेशन माना जाता है, क्रिकेट के बहुत सारे जो है इवेंट्स भी होते हैं।
हम्म।
आप jiu jitsu अब आप लेकर के आ रहे हैं, अब और भी लोग जानेंगे इसको और ज़्यादा समझने की कोशिश करेंगे।
जी।
कैसे देखते हैं आने वाले दस सालों में, आ, क्योंकि MIXED MARTIAL ARTS में तो मैं आपसे कई बार सवाल करता हूँ, jiu jitsu को कैसे देखते हैं कि क्या आने वाले समय में और सेंटर्स खुलेंगे जहाँ पर जैसे कि आप अभी रन कर रहे हैं, और क्या और ज़्यादा यंगस्टर जो हैं इसकी तरफ आगे आकर के एक बड़े लेवल पर परफॉर्म कर सकते हैं?
हम्म। तो jiu jitsu एक बहुत इंटेलिजेंस बेस्ड स्पोर्ट है और आई थिंक इंडियंस जनरली बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, हम लोग बहुत स्ट्रेटेजिक होते हैं और यहाँ पर हम लोग का फ़ायदा ये है कि यहाँ से आप अपनी इंटेलिजेंस को भी यूज़ कर सकते हैं और उससे आप फिट भी हो सकते हैं।
हम्म।
इंडिया में भी फिटनेस का कल्चर भी बहुत है, लोग चेंज हो रहे हैं, लाइफस्टाइल चेंज हो रही है और jiu-jitsu से अच्छी कोई बात है ही नहीं, क्योंकि अगर आप फॉर एग्जाम्पल मैं एग्जांपल दूँ, अगर मैं सिगरेट पी रहा हूँ तो मैं सिगरेट पी मेरे को मज़ा आया, पर अगर मैं ट्रेनिंग पे गया उसके बाद तो जो मेरे ओपोनेंट्स मेरी धुलाई करेंगे क्योंकि मेरा कार्डियो अब ख़राब हो गया है, तो मैं कर ही नहीं सकता।
हम्म। हम्म।
अगर मैंने जाके फास्ट फूड खाया, मज़ा आया, फिर ट्रेनिंग पे जाके उन्होंने मेरे को धोया, तो मैं खुद ही अपने आप फास्ट फूड छोड़ दूंगा, मैं सिगरेट पीना छोड़ दूंगा, बिकॉज मेरे को ट्रेनिंग में अपने ओपोनेंट्स के साथ या अपने टीममेट्स के साथ हारना नहीं है। तो एक ऐसे हम लोग जिम में जाते हैं, जिम में जाते हैं, ट्रेडमिल में चल रहे हैं, थक गए, बंद कर दिया। अब यहाँ पर एमएमए ट्रेनिंग में जैसे ऐसा नहीं हो सकता, आप, आप बंद नहीं कर सकते, ट्रेडमिल नहीं है।
जी।
आपका बंद करना मतलब किसी ने आपको सुला दिया या फिर आपको गिरा दिया या आपके ऊपर बैठ गया, ये आपको हारना नहीं है। तो ह्यूमन नेचर होता है कि हम we don't like to face defeat, हमने हारना पसंद नहीं है।
हम्म।
तो वो जो कंपेरेटिव स्पिरिट है जो हम सबके अंदर है, उसकी वजह से हम लोग की ओवरऑल लाइफस्टाइल बेटर हो जाती है jiu-jitsu में। आप बिकॉज आपको अपने टीममेट्स के साथ कम्पीट करना है रोज़, आप अच्छा खाएंगे, अच्छा सोएंगे, uh, तो society on a whole improve होती है ऐसे स्पोर्ट्स के साथ।
हम्म।
तो इसलिए मैं मैं काफ़ी खुश हूँ, एक्साइटेड हूँ कि जैसे स्पोर्ट ग्रो करेगा, हम लोग की सोसाइटी भी ग्रो करेगी, इंप्रूव करेगी, विमेन सेफ होंगी, बच्चों में कॉन्फिडेंस आएगा। बहुत सारे ऐसे बच्चे भी आते हैं जिनको बुली करते हैं स्कूल में, वो आते हैं बिल्कुल लो कॉन्फिडेंट के साथ, आंख नीचे, और तीन महीने के अंदर वो बिल्कुल कॉन्फिडेंट, हाई फाइव दे रहे हैं सीनियर्स को, और वो ऐसे बच्चे बन जाते हैं जो जाके स्ट्रॉन्ग तो होते ही हैं, बट वो जाके ये इंश्योर करते हैं कि बाकी बच्चे बुली ना हो।
जी।
तो ये सारे क्वालिटेटिव चेंजेस मैंने देखे हैं jiu-jitsu के थ्रू। तो आई होप कि इंडिया में बहुत फास्ट ग्रो करे।
तो ऐसे एथलीट आपका पूरा साल ही बिजी रहता है, जैसे आप बता दें, क्योंकि क्लब भी चल रहा है और आपको खुद भी ट्रेनिंग करनी है, तो बीच में क्या कुछ आप थोड़ा खुद के लिए वक्त निकालते हैं, मतलब छुट्टी वुट्टी पे जाना या कोई डाइट में कुछ चीट मील वगैरह ऐड करते हैं, या पूरा तीन सौ पैंसठ दिन आपका एक ही डाइट या शेड्यूल रहता है?
जी। ओके, वो बहुत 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 मुश्किल क्वेश्चन पूछा आपने।
हम्म।
मैंने आखिरी बार छुट्टी ली थी आई थिंक पाँच साल पहले, uh, क्योंकि जिस तर, और छुट्टी भी मतलब मैं थाईलैंड गया था, वहाँ ट्रेनिंग ही करके आया था। लाइफस्टाइल ऐसी है जिसमें मैंने आपको बताया कि आप इतने, आप इतना, आप हारने से इतना डरते हैं कि आप खाना सही करते हैं, आप लेट नाइट नहीं करते हैं, सब कुछ अच्छी लाइफस्टाइल से जीते हैं। तो छुट्टियों में भी आप जो अच्छी चीज़ चल रही है उसको जो आप उसको कंटिन्यू करते हैं, उसमें कुछ चेंज नहीं करते हैं।
जी।
और और from from the point of view कि चीट मील सोच रहा हूँ चीट मील मैं नहीं करता चीट मील चीट मील नहीं करता बट मेरी डाइट ऐसी नहीं है कि मैं कुछ भी चीज़ इंटेंशनली अवॉइड कर रहा हूँ।
हम्म।
मैं मैं प्रोटीन भी खाता हूँ, मैं कार्बोहाइड्रेट भी लेता हूँ स्वीट्स भी मैं खाता हूँ बट सब चीज़ मॉडरेशन में। अगर मेरे ख्याल से जो चीज़ आप मॉडरेशन में ले रहे हैं उसको आप लाइफ लॉन्ग कर सकते हैं। जिस चीज़ को आप एक्सेस में करते हैं वो फिर बाद में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि डाइट में मैं अवॉइड कर रहा हूँ जिसकी वजह से मैं बहुत कुछ क्रेव करता हूँ। मैंने अगर पाँच दिन घर का खाना खाया तो ऐसा नहीं तो छः दिन मेरे को मैकडॉनल्ड्स खाना है जब जाके। मैं रोज़ मॉडरेशन में खाता हूँ, जो पसंद आता है, हेल्दी है, टेस्ट भी ठीक करता है, उसको मैं खाता हूँ।
तो अभी जैसे एशियाड ASIAN GAMES सामने आप उसके लिए बड़ा टारगेट है, इसके अलावा और क्या-क्या आगे आ, आप सोच रहे हैं जहां हम आपको देख सकते हैं देखने को?
जी, तीन मेरे मेन कॉम्पिटिशन्स हैं। अभी तो ऑब्वियसली ASIAN GAMES है जिसपे सबका फोकस है। उसी महीने में एंड ऑफ अक्टूबर में एशियन कॉन्टिनेंटल चैम्पियनशिप होती है अबू धाबी में, और उसके बाद वर्ल्ड चैम्पियनशिप होती है नवंबर में। तो ये तीन मेरे कॉम्पिटिशन्स हैं इस साल जिसपे फोकस है। uh, इन तीनों में मैं चाहता हूँ कि मैं मेडल लेके आऊँ इंडिया के लिए। uh, तो अगेन जैसे हम लोग बात कर रहे थे, ये साल बहुत बहुत बिजी साल है, uh, बहुत कुछ हो रहा है, बट आई थिंक ये बेस्ट है क्योंकि क्योंकि uh, सारे टूर्नामेंट्स एक ही एक ही टाइम पीरियड में है और जो मैं एक ट्रेनिंग कैंप करूँगा उसी के थ्रू मैं सारे कॉम्पिटिशन खेल सकता हूँ।
जी, जी। जब आप कभी ऐसा होता होगा, क्योंकि हर एक, अ, मतलब, अ, एथलीट की लाइफ में भी और एज अ नॉर्मल बीइंग भी लाइफ में कुछ ऐसा वक्त आता है जब आप डीमोटिवेट महसूस करते हैं और, अ, मतलब कुछ करने का मन नहीं होता, तो आपके साथ ऐसा कभी हुआ है कि कुछ दिन आपको ट्रेनिंग करने का मन नहीं कर रहा है या आपको कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट आ रहा है, आपका ध्यान थोड़ा नहीं, मैं अभी थोड़ा सा ब्रेक ले लेता हूँ, ऐसा हुआ है कभी?
हम्म।
तो आप उसको कैसे कॉप अप करते हैं?
बहुत होता है, बहुत होता है जब आपकी स्पेशली जिस दिन ट्रेनिंग अच्छी नहीं होती है।
हम्म।
जैसे कल मेरी ट्रेनिंग बहुत गंदी हुई थी, बहुत गंदी ट्रेनिंग हुई थी, जो भी मैं ट्राई कर रहा था कुछ भी काम नहीं कर रहा था, और, और लगता है फिर जनरली लगता है कि मैं एक हफ्ता छुट्टी ले लूँ, बट फ़ायदा ये है कि बिकॉज वो MIXED MARTIAL ARTS हम लोग करते हैं, अगर आपका jiu jitsu में अच्छा दिन नहीं हुआ, अगले दिन आप किक बॉक्सिंग कर सकते हो और कम्प्लीटली चेंज हो गई मेंटालिटी।
हम्म। हम्म।
अगले दिन आप जो बॉक्सिंग कर सकते हो, अगले दिन रेसलिंग कर सकते हो। तो इतने सारे डिफरेंट चीज़ें हैं एमएमए के बीच में कि एक चीज़ अगर ठीक नहीं चलती तो आप दूसरी चीज़ पे फोकस कर सकते हो।
जी।
बट बहुत नॉर्मल है जो आपने बोला कि लगता है कि कुछ काम ही नहीं कर रहा, थोड़ा टाइम ले लेते हैं, बट टाइम लेना नहीं चाहिए। वही डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी के बारे में हम लोग बात करते हैं हमेशा कि जस्ट बिकॉज कोई चीज़ अच्छी नहीं चल रही या मन नहीं लग रहा, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको छोड़ दो, आप कुछ और करो जो उसी को हेल्प करेगा and then circle back to it.
हम्म। बिल्कुल। कोई स्पेशल मैसेज आप सिद्धार्थ देना चाहें यंगस्टर्स के लिए जो आपको देख रहे हैं MIXED MARTIAL ARTS में, या हम बात करें या jiu jitsu की बात कर लें, या तो उन वो गेम्स में इंटरेस्ट है उनका, आगे आना चाहते हैं, कोई मैसेज आप देना चाहेंगे?
आप मैसेज में यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप यंगस्टर हैं और आपको स्पोर्ट शुरू करना है तो पहले तो अपने पेरेंट्स से बात करिए और उनको बोलिए कि अब अब वो सिचुएशन नहीं जो पाँच साल पहले थी।
हम्म।
अब एमएमए भी करियर है, यूएफसी इंडिया आ गया है, आ, इंडिया में मैट्रिक्स फाइट नाइट है जिससे फाइटर्स बहुत अच्छा करियर बना सकते हैं अब एमएमए में। और उसके अलावा अगर आपको jiu-jitsu खेलना है तो jiu-jitsu में भी अब बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आ गई हैं।
हम्म।
ए जी पी टूर होता है, ASIAN GAMES में अब आ गया है, होपफुली कॉमनवेल्थ गेम्स और ओलंपिक्स में भी एट सम पॉइंट आ जाएगा। उसके बाद तो स्पोर्ट को रोकना इम्पॉसिबल है। तो ये पेरेंट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट मैसेज है कि अगर आपको आप, आपके डॉटर को या सन को कुछ स्पोर्ट खिलाना है तो ये बहुत अच्छा स्पोर्ट है, क्योंकि इससे नॉट जस्ट आप फिजिकली बेनिफिट करेंगे बट आपकी इंटायर पर्सनैलिटी डेवलप होगी एक पॉजिटिव वे में।
जी।
तो पेरेंट्स के लिए ये मैसेज है और स्टूडेंट्स के लिए है कि आप ट्रेनिंग शुरू करिए, बिकॉज uh, मैं गारंटी करता हूँ अगर आप ये स्पोर्ट अगर छः महीने भी कर लेंगे तो आप कभी रिग्रेट नहीं करेंगे, आपको बहुत हेल्प करेगा ये।
बिल्कुल। एक सवाल और, अ, क्योंकि सिद्धार्थ, एम एफ एन का आपने जिक्र किया, मिक्स, अ, उसमें भी हम देख रहे हैं कि इंडिया के बहुत सारे जो एथलीट बहुत अच्छा कर रहे हैं, अंगद हैं, पूजा हैं और अंशुल भी थे एक समय पे, अ, करते हैं वो ट्रेन, तो वो कैसे प्लेटफॉर्म आप देखते हैं, क्योंकि उसमें भी आप इंडिया के बाहर भी, अ, तमाम जो है, अ, लड़ने के लिए आते हैं MIXED MARTIAL ARTS के, उनको आप डिफीट करते हैं और चैंपियन बनते हैं।
हम्म। जी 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 जी। मैट्रिक्स फाइट नाइट ने कितना आ, कमाल का काम किया है, क्योंकि उनसे पहले मैट्रिक्स फाइट नाइट से पहले चार पाँच साल ऐसा पीरियड था जब इंडियन एमएमए बिल्कुल नीचे की तरफ जा रहा था, क्योंकि उससे पहले सुपर फाइट लीग थी जो बंद हो गई, उसके बाद चार पाँच साल कुछ हुआ नहीं, तो काफ़ी सारे इंडियन फाइटर्स जो थे उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिली और रिटायर हो, काफ़ी सारे रिटायर हो गए, कुछ ने छोड़ दिया, कुछ ने जॉब ले लिया। तो जब मैट्रिक्स फाइट नाइट वापस आई, उन लोगों ने बहुत अच्छा काम किया। उन, उन लोगों ने जो यंग अपकमिंग फाइटर्स हैं उनको हेल्प किया, एक प्लेटफॉर्म दिया, और जो पुराने फाइटर्स थे जो छोड़ने वाले थे उनको भी वापस ले आए।
हम्म।
तो अब ये हुआ है कि आपके ओल्ड फाइटर्स भी आपके इकोसिस्टम में हैं जो फाइट कर रहे हैं, और जो यंग ब्रिगेड है, आपने अंगद का नाम लिया, पूजा का नाम लिया, ये भी बहुत हाई लेवल के इंटरनेशनल फाइटर्स हैं, उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिली, मिला जिनसे उनको धीरे धीरे ग्रेजुअली बिल्ड किया जा रहा है।
हम्म। जी, जी। हम्म।
अगर आप एक अच्छे फाइटर को एक बहुत हाई लेवल फाइटर से बिगनिंग में फाइट करा देंगे तो वो नहीं जीत सकता, उसको धीरे धीरे आप हाई लेवल कंपटीशन देंगे तो उसको कैच कर सकता है।
हम्म। जी।
तो मैट्रिक्स फाइट नाइट यही कर रही है। पहले उन्होंने इंडियंस वर्सेस इंडियंस किए फाइट्स, इंडियंस में जो अच्छे बेस्ट इंडियंस थे उन उनका फिर कंपटीशन कराया बाहर के हाई लेवल नहीं बट अच्छे फाइटर्स से, उनको जब हराया तो अब इंडियन फाइटर्स ऐसे लेवल पे आ गए हैं जो बाहर के भी वो हाई लेवल फाइटर्स से फाइट कर सकते हैं।
हम्म।
तो आई थिंक अभी एमएमए ग्रो कर रहा है, उसका एक बहुत बड़ा क्रेडिट मैट्रिक्स फाइट नाइट को जाएगा, आयशा श्रॉफ मैम को जाएगा, क्योंकि उन्होंने सिंगल हैंडेडली इस स्पोर्ट को इंडिया में बचाया है।
बिल्कुल, और बेहतरीन तरीके से ग्रो भी कर रहे हैं, लगातार इवेंट्स भी होते हैं, लेकिन अब सभी की नज़रें जो हैं वो एशियाड पर है, ASIAN GAMES में है और 40 गेम्स हैं जिसमें कई सारे भारत के भी जो एथलीट्स हैं वो हिस्सा लेने वाले हैं और सिद्धार्थ भी उनमें से एक हैं। तो हमारी तरफ से गुड विशेज़ आपको कि आपका ये जो ASIAN GAMES है बहुत अच्छा भी थे और ज़रूर आप आ, अपना 100% वहाँ पर जाकर के दीजिए। और इसी तरह हम आपको रोज़ाना आगे भी आगे आने वाले समय में मिलवाते रहेंगे एथलीट से और उनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे किस तरीके से वो अपने लिए तैयारी कर रहे हैं और कॉम्पिटिशन्स कर रहे हैं, इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिलहाल इस बातचीत में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।